तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि जो भी जुलाई सेशन 2022 से 23 सेशन वाले हैं तो उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी कि उनको जो भी बताएंगे, जो भी IGNOU से छात्र छात्राएं हैं और एडमिशन लिए हैं और उनका कुछ ही दिन में उनका एग्ज़ाम है, जो कि उनका जो कि जो कि दो हज़ार बाईस जुलाई सेशन 2023 पार्ट वन का उनका जल्द एग्ज़ाम होने वाला है। तो उन सब के रिलेटेड आज हम जानकारी देने वाले हैं कि जो कि आपका आ, दो जुलाई से दो तो वो अपना Exam Centre में क्या-क्या ले जा सकते हैं, क्या-क्या उन्हें डॉक्यूमेंट की ज़रूरत है और क्या-क्या उन्हें Exam Centre में मांगा जाएगा। अगर इन सब डॉक्यूमेंट को आप नहीं ले जाते हैं, अपने Exam Centre में नहीं आप देते हैं, तो आपको जो कि वंचित कर दिया जाएगा, यानी आपको Exam Centre से लौटा दिया जाएगा, आपको भगा दिया जाएगा। तो आप IGNOU का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, उसके लिए आपको क्या-क्या ज़रूरत है जो कि आपको Exam Centre में मांगा जाएगा, कौन-कौन सी आपको डॉक्यूमेंट देना होगा, वहाँ वेरीफाई कराना होगा, तभी आप जो कि Exam Centre में जा सकते हैं, यानी Exam Centre में आप हॉल में प्रवेश कर सकते हैं। जो भी आपका सेंटर फेंका हुआ है, आप उस सेंटर पर जो कि अपने टाइम के निर्धारित समय से पहले आधा घंटा पहले आपको पहुंचना होगा। ये भी मैं आपको बता दूं कि आपका हॉल टिकट डाउनलोड होने लगा है, जो कि दो हज़ार बाईस सेशन दो हज़ार तेईस के पार्ट वन के जो भी छात्र हैं तो वो अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, या तो उन्हें हॉल टिकट भी बोला जाता है और एडमिट कार्ड दोनों का नाम अलग-अलग है, बट आपका सेम टू सेम दोनों एक ही है, जो कि उसको नाम कोई हॉल टिकट कहता है, कोई एडमिट कार्ड कहता है। जिस भाषा में आप समझे तो आपको वहाँ लिखा होगा, एडमिट कार्ड नहीं लिखा रहता है, वहाँ हॉल टिकट ही लिखा रहता है, जो कि आपको डाउनलोड हो रहा है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आप जब भी Exam Centre में जाइएगा तो आपको जो कि तीन डॉक्यूमेंट ले जाना है, और तीन डॉक्यूमेंट क्या है वो हम आपको बताने वाला हूँ। पहले नंबर तो आपको हॉल टिकट यानी एडमिट कार्ड को आपको ज़रूरी है, आपको न तो इस एडमिट कार्ड को अगर नहीं रहेगा तो आपको IGNOU के सेंटर से आपको भगा दिया जाएगा, यानी आपको वहाँ से निकाल दिया जाएगा, आप प्रवेश नहीं कर पाइएगा, जो कि आपको जो कि वहाँ से आपको। तो अब दूसरा हो गया आपका डॉक्यूमेंट। दूसरा आपको डॉक्यूमेंट है आईडी कार्ड। आपका आईडी कार्ड क्या होता है वो हम आपको दिखाएंगे, जो कि आईडी कार्ड आपको बहुत सारे ज़रूरत होती है। अगर आपके पास आईडी कार्ड नहीं है तो आपको भी प्रवेश करने नहीं दिया जाएगा, क्योंकि आपका सबसे महत्वपूर्ण सबसे आपका वही आपका जो कि आईडी कार्ड है, जो कि आपको IGNOU की तरफ से दिया जाता है, उसे आप ऑनलाइन ही डाउनलोड कर सकते हैं। आपको जो कि ऑनलाइन पर आपका जो कि एक्टिवेट कर दिया जाता है, ताकि आपका I card आपका कंफर्म हो गया। चलिए आपको हम दिखाते हैं कि I card कौन से है, कैसा होता है।
आपका आई कार्ड कुछ इस प्रकार का होता है, आपको IGNOU के तरफ से जो कि जारी किया जाता है। ये आपको आई कार्ड इसमें आपको ले जाना ज़रूरी होता है। देखिए इसमें आपको इनरोलमेंट नंबर रहता है, आपका कोड रहता है, विषय कोड, आपका एड्रेस रहता है, आपका नाम रहता है, सारी चीज़ आपको इसमें दिया हुआ रहता है। तो ये आपको जो कि आई कार्ड आपको ले जाना बहुत ज़रूरी है। अगर आप आई कार्ड ना ले जाते हैं तो आपको वहाँ से भेज दिया जाएगा, आपको जो कि लौटा दिया जाएगा, तो आपका एक साल जो कि पीछे हो जाएगा, आप जो कि एग्ज़ाम नहीं दे पाइएगा। चलिए अब दूसरा आपको क्या है, सॉरी आपका तीसरा क्या है, जो कि आपको एक और आईडी आपको ले जाना है, जो कि आपको दो हमने आईडी कार्ड बता दिया है। एक तो आपको हॉल टिकट यानी एडमिट कार्ड ले जाना है, दूसरी आपको आईडी कार्ड ले जाना है। आईडी कार्ड आपको जिनको नहीं अगर पता है कि कहाँ से डाउनलोड होता है तो मैं इस वीडियो के जस्ट एक वीडियो आपको बनाकर अपडेट कर दूंगा, अपलोड कर दूंगा, ताकि आप वहां से अपना आई कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तीसरा आपको है जो कि आई कार्ड मैं आपको बता दूं, तीसरा आपको कोई एक और डॉक्यूमेंट ले जाना है, जो कि दो तो हम आपको बता दिए। तीसरा डॉक्यूमेंट ये है, आपको कोई एक आईडी प्रूफ ले जाना होगा, जैसे voter I card, Aadhaar card या पैन कार्ड। पैन कार्ड की मान्यता नहीं होता क्योंकि उस पर आपको कोई एड्रेस नहीं रहता है, जो कि आपको ये है कि आपको उसमें ले जाना ज़रूरी है, जो कि आपको आधार कार्ड या तो आपको आ, कोई आईडी कार्ड, कोई भी ड्राइविंग लाइसेंस आपको एक प्रूफ के तौर पर ले जाना है, ताकि पहचान के लिए, ताकि आप ही हैं जो कि एग्ज़ाम अपना स्वयं दे रहे हैं। तो हम ही आधार कार्ड ही ज़्यादातर हम कहेंगे किसी भी व्यक्ति हो या छात्र और छात्राएं हैं, आप आधार कार्ड ही ले जाएं, क्योंकि आधार कार्ड की मान्यता ज़्यादा है और उस पर आपका पूरा डिटेल्स फील रहती है। तो आजकल हर जगह आपको आधार कार्ड ही मांगा जाता है, तो आप आधार कार्ड ही Exam Centre में ले जाएं। तो हम आपको पूरा बता दिए कि Exam Centre में आपको जाने से पहले ध्यानपूर्वक से आपको ये तीन डॉक्यूमेंट ले जाना है। पहला नंबर आपको एडमिट कार्ड यानी हॉल टिकट, दूसरी आपको है जो कि आईडी कार्ड और तीसरी आपका है आधार कार्ड। ये तीनों आपको जो कि डॉक्यूमेंट की बहुत ज़रूरी है, बहुत आपका यहाँ मांगा जाता है। अगर ये नहीं रहेगा तो आपको वहाँ से भेज दिया जाएगा। तो हमने आपको पूरी डिटेल्स में इस वीडियो में आपको बता दिया था। आई होप ये वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं इसी तरह अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।